क्या है कहानी लड्डू गोपाल जी की। एक भक्त थे कुंभन दास, जो ब्रज में रहते थे। उनके पास कृष्ण जी का बांसुरी बजाते हुए एक विग्रह था। वह श्री कृष्ण की भक्ति में ही सदैव लीन रहते थे और प्रभु की भक्ति में कोई व्यवधान न आ जाए इसलिए शहर से बाहर तक नहीं जाते थे। उन्हें एक बार वृंदावन से भागवत कथा का निमंत्रण आया। उन्होंने पहले तो मना कर दिया क्योंकि वह नहीं चाहते थे कि प्रभु सेवा में कोई विघ्न आए, लेकिन भक्तों के ज़्यादा जिद करने पर वह मान गए। उन्होंने सोचा कि भगवान की सेवा की सारी तैयारी करके कथा में चला जाऊंगा और प्रतिदिन वापस आ जाया करूंगा। इस प्रकार उनकी सेवा का नियम भी बना रहेगा और कथा का लाभ भी मिल जाएगा। उनके पुत्र का नाम रघुनंदन था। कुंभन दास ने अपने बेटे को समझा दिया कि मैंने प्रसाद तैयार कर दिया है, तुम समय पर ठाकुर जी को भोग लगा देना। जैसा पिता ने बताया था उसी प्रकार बेटे ने थाली में ठाकुर जी के सम्मुख भोग रख दिया और प्रार्थना करने लगे। उनके बाल मन ने सोचा कि ठाकुर जी स्वयं आकर वैसे ही भोग ग्रहण करेंगे जैसे हम भोजन करते हैं, लेकिन जब उन्होंने भोग वैसे का वैसा ही देखा तो उदास हो गए। रघुनंदन ने पूरी श्रद्धा से पुकारा कि ठाकुर जी पधारो, भोग ग्रहण करो। रघुनंदन के सच्चे प्यार को प्रभु ठुकरा नहीं पाए और बालक का रूप धारण कर आ गए भोग ग्रहण करने। रघुनंदन बहुत खुश हुए कृष्ण को बाल रूप में भोग खाते देखकर। पिता ने वापस आकर पूछा कि भगवान को भोग लगाया था? तो बेटा बोला, हाँ लगा दिया था। कुंभन दास ने जब प्रसाद मांगा तो बेटा कहने लगा कि ठाकुर जी ने पूरा भोजन ग्रहण कर लिया। कुंभन दास ने सोचा कि पुत्र को भूख लगी होगी, इसीलिए उसने सारा भोग खा लिया होगा। अब ये हर रोज का नियम बन गया। कुंभन दास भोग की थाली बनाते और पुत्र से कहते कि भोग लगा देना, और कथा से लौटकर जब भी वह पुत्र से प्रसाद मांगते तो वो रोज एक ही बात कहता कि ठाकुर जी ने सारा भोजन ग्रहण कर लिया। कुंभन दास सोचने लगे कि उनका पुत्र हर रोज एक ही बात क्यों कहता है कि ठाकुर जी ने सारा भोजन ग्रहण कर लिया। अगर वह झूठ बोल रहा है तो इसके पीछे क्या कारण हो सकता है। एक दिन उन्होंने भोग तैयार करके बेटे से कहा कि भोग लगा दो और स्वयं छिपकर देखने लगे। रघुनंदन ने भगवान को भोग लगाने के लिए प्रार्थना की तो भगवान बाल रूप में प्रकट हो गए। यह देखकर कुंभन दास आश्चर्यचकित होकर जैसे ही विनती करने के लिए दौड़े, ठाकुर जी उसी समय जड़ हो गए। जिस समय ठाकुर जी स्थिर हुए उस समय एक लड्डू उनके हाथ में था और दूसरे हाथ का लड्डू मुख में रखने ही वाले थे।
इस घटना के बाद से ठाकुर जी के इस स्वरूप को लड्डू गोपाल कहते हैं और इस रूप की पूजा बहुत ही श्रद्धा भाव से की जाती है। लड्डू गोपाल की सेवा वैसे ही की जाती है जैसे माँ सुबह से लेकर रात तक अपने बच्चे की देखभाल करती है। माना जाता है कि लड्डू गोपाल की पूजा करने से सभी परेशानियों से छुटकारा मिलता है। ऐसी ही रोचक जानकारी के लिए वीडियो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।